नमस्कार दोस्तों, Anuradha's kitchen में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराधा और आज हाँ बनाने जा रही हूँ इडली और डोसा। बहुत ही सरल तरीके से बना के बताऊंगी, ना तो चिपकेगा और ना टूटेगा, बहुत ही आसान होगा बनाना। तो चलिए फ्रेंड, रेसिपी शुरू करते हैं। इसके लिए लिया है मैंने दो कटोरी कच्चा चावल, जो हम लोग चावल खाते हैं वही वाला कच्चा चावल यूज किया है, और एक कटोरी उड़द की दाल। तो आप इसी मेजरिंग के हिसाब से आप मेजरिंग करें, कोई भी इस, इसी तरह अगर हम कप से नापेंगे तो दो कप चावल, एक कप उड़द दाल, जितना चावल उसका आधा उड़द दाल। अब पानी डाल देंगे और इसको छः से सात घंटे के लिए भिगो के रख देंगे ढक के। मैंने छः सात घंटे के लिए रख, छः से सात घंटा फूल के तैयार हो गया है चावल, देख सकते हैं कि बिल्कुल फूल गया है। अब इसे मैंने धो के साफ़ कर लिया है और ले रही हूँ मीडियम ग्राइंडर, मीडियम मिक्सी का जार लिया। अब उसमें मैं हाथ से चावल और दाल को ऐसे पानी के सहित नहीं, ऐसे हम निकाल के डाल रही हूँ। तो ज़्यादा पानी नहीं जाना चाहिए या तो ज़्यादा गीला हो जाएगा। तो देखिए मैं हाथ से चावल दाल ऐसे निकाल के दिया इसमें उसी तरह फ्रेंड्स। अब इसको ऊपर से दो से तीन चम्मच तक पानी डालें और दे पीसने के टाइम अगर पानी लगता है तो ऊपर से डाल देंगे। तो मैंने मैं इसको पीस लिया है। आप देखिए देख सकते हैं मैंने किस तरह बेटर बनाया, इसी कंसिस्टेंसी में बनाए और इससे इडली और डोसा दोनों बन जाता है। तो चलिए दिखाती हूँ फ्रेंड्स मैंने किस तरह का बेटर तैयार किया है। तो देख सकते हैं इसी कंसिस्टेंसी में रहना चाहिए, ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए और ज़्यादा थिक भी नहीं होना चाहिए। इसी तरह का हमें बेटर तैयार कर लेना है, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। और इसे हमें फिर से तीन या चार घंटा के लिए ढक के रख देती हूँ। तीन से चार घंटा हो गया। अब चलिए चलते हैं आगे के प्रोसेस में। तो मैंने इडली कर लिया है मेकर, उसमें मैंने तीन से चार गिलास पानी डाल दिया है। अब इसे उबलने देती हूँ और इसे चलिए ग्रीस कर लेंगे। तो मैंने एक चम्मच ऑयल डाल के इसे टिश्यू पेपर के सहायता से ग्रीस कर लूँगी। देखिए मैंने छोटे से टिश्यू पेपर से ऐसे इसको ग्रीस कर लिया। इसमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं है, बहुत इजी तरीके से बन जाता है। देख सकते हैं कितना फूल के तैयार हुआ है, कितना सा बेटर था और बिल्कुल भर गया है, ये बबल आ गया है। तो इसी तरह हमें तीन से चार घंटे के लिए रेस्ट रख देंगे। तो ये उड़द की दाल है इसलिए फूल जाता है। इडली और डोसा का बैटर एक ही तरह तैयार करेंगे फ्रेंड्स, इसमें कोई मेहनत नहीं है, एक ही बैटर से मेरा दोनों बन जाएगा। साथ में डाल देती हूँ एक चम्मच नमक, आप अपने स्वाद अनुसार डालें।
देखिए इसे मिक्स कर देंगे इसी तरह। तो मिक्स करके अब मैं इसको सांचे में ले लेती हूँ। इडली मेकर में ये हमें हाफ हाफ ही डालना है, आधा चम्मच करके, क्योंकि ये फूल जाता है। अगर फूल डाल देंगे तो ज़्यादा बाहर आ जाएगा। मैंने पूरा फिल कर लिया। अब पानी भी उबल चुका था, मैंने इसे रख दिया है और पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसे कवर कर देती हूँ ताकि अच्छे से ये पक जाए। तो देखिए पंद्रह से बीस मिनट हो चुका है। अब इसे चेक कर लेंगे फ्रेंड्स। और हमें चेक करने है चाकू के सहायते से या तो टूथपिक से, इस ताकि वो लगे ना, तो बिल्कुल रेडी हो गया। तो देखिए मैं चाकू डाल के दिखा रही हूँ। अगर चाकू बिल्कुल क्लीन आया तो इडली बन के तैयार हो गया है। तो देख सकते हैं मेरे चाकू में नहीं लगा है, इडली बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। अब इसे गैस ऑफ कर देती हूँ और साइड में रख लेती हूँ ताकि ठंडा हो जाए। इसे पाँच मिनट के लिए मैं इस साइड में रख दिया और ये ठंडा हो चुका है। अब मैं इजी से इसे निकाल सकती हूँ। तो चम्मच के साथ इसे चारों तरफ साइड साइड इस तरह निकाल लें और देख सकते हैं बिल्कुल आसानी से निकल गया है। और बहुत ही हेल्दी नाश्ता होता है, बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाता है। तो मैंने इडली और बना के रेडी कर लिया है फ्रेंड्स, देख सकते हैं कितना है अच्छा फूला है, स्पंज भी है। देख मैं तोड़ के दिखा रही हूँ, दिखाती हूँ कितना स्पंज है। इसमें ना तो सोडा का यूज हुआ है ना बेकिंग पाउडर का, बिल्कुल सॉफ्ट और बिल्कुल स्पंज है। साथ में ही बना लेती हूँ नारियल की चटनी। तो नारियल की चटनी के लिए लिया है मैंने आधा से भी कम नारियल, दो से तीन टुकड़ा अदरक, दो हरी मिर्च, थोड़ा सा धनिया पत्ती, थोड़ी सी पुदीना। तो इसका मैं ब्लैक वाला ये पार्ट जो होता है इसको मैंने निकाल लिया है छिलके। देखिए मैंने कट करके इसे छोटे छोटे टुकड़ों में ले लिया है। अगर हम नारियल के पे छिलका नहीं उतारेंगे तो चटनी ब्लैक दिखता है फ्रेंड्स, इसलिए मैंने छिलका उतार लिया है। अब चलिए सबको मिक्सर जार में ले लेती हूँ। तो मैंने सबका मिक्सर जार में ले लिया है और साथ में ही डाल देंगे थोड़ा सा चना फुटाना, जिसको हम चना का भुंजा कहते हैं, और आधी छोटी चम्मच नमक, आप अपने स्वाद अनुसार डालें। और साथ में ही डाल देंगे भुना हुआ जीरा पाउडर, जिससे हमें चटनी की टेस्ट दुगुनी हो जाती है। तो भुना हुआ जीरा का पाउडर अगर नहीं है फ्रेंड्स तो भुना हुआ जीरा डाल दें थोड़ी सी। और इसमें डाल देंगे आधा कप लगभग पानी। तो मैंने आधा कप पानी डाल दिया। अब इसे ग्राइंड कर लेती हूँ। तो देखिए मैंने ग्राइंड कर लिया है चटनी, बिल्कुल तैयार हो गया है ग्रीन नारियल की ग्रीन चटनी।
मेरा चटनी बन के रेडी हो गया है। अब इसे मैंने एक छोटे से बाउल में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। तो देख सकते हैं फ्रेंड, चटनी कितना सुंदर और कितना जल्दी बन के तैयार हो जाता है। चटनी में तड़का लगाने के लिए लिया है मैंने दो लाल मिर्च, सूखा वाला लाल मिर्च लिया है, पाँच से छः कड़ी पत्ते और थोड़े से सरसों के दाने। तो मैं इसे मैं तड़का लगा लेती हूँ। तो देखिए मेरा तड़का तैयार हो गया और चटनी बिल्कुल बन के तैयार हो गया है सर्व करने के लिए फ्रेंड्स। तो देख सकते हैं बहुत ही इजी है breakfast बनाना। तो मैंने लिया है इसके लिए नारियल की चटनी और साथ में ले रही हूँ सांभर। आप चाहे अपना जो भी मनपसंद चटनी हो या शेजवान हो, आप इडली को सर्व कर सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन ऑन कर लें फ्रेंड्स कि मैं इस तरह अगर हेल्दी और टेस्टी फ़ूड के नोटिफिकेशन आपको पहले पहुँचे और मुझे सपोर्ट करें। तो देखिए मैं इडली को तोड़ के दिखाती हूँ तो कितना बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही स्पंज बना है। और साथ में ही बताने जा रही हूँ फ्रेंड्स डोसा बनाने के लिए। तो डोसा बनाने के लिए ये थिक बैटर नहीं चलेगा, इसके लिए मैंने लिया आधा ग्लास पानी। उसमें मैंने आधा ग्लास पानी ऐड करके इसे पतला बना लिया है, जैसे हम किसी चीज़ का घोल बनाते हैं। तो देख सकते हैं मैं बिल्कुल आसानी से बन जाएगा डोसा। और डोसा बनाने के लिए हमें कुछ अलग से नहीं लेना है। तो इडली और डोसा बना के इसी तरह खाएं फ्रेंड्स, हेल्दी नाश्ता। तो देखिए इसे बहुत ही फास्ट बनाना है। कोई कोई बोलता है कि डोसा टूट जाता है, तो बिल्कुल भी नहीं टूटेगा फ्रेंड्स। तो इस तरीके से अगर बनाएंगे तो बहुत ही आसान तरीके से, लेकिन हमें ध्यान रखना है कि इसे हमें लो फ्लेम पे पकाना है। और साथ में डाल देती हूँ एक चम्मच घी। आप अगर चाहे तो इस जगह बटर यूज कर सकते हैं। मैं masala dosa बना के बता रही हूँ फ्रेंड। और इसमें डाल देंगे आ, आलू की सब्जी। तो मैंने अलग से इस भी नहीं बनाया है फ्रेंड्स। अब डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटी हुई धनिया पत्ती और साथ में ही डाल रही हूँ कद्दूकस करके पनीर। आप चाहे तो बड़े-बड़े टुकड़ों में इसे काट के डाल सकते हैं, तो मैंने कद्दूकस करके डाल दिया है कि अच्छा लगेगा। तो देखिए masala dosa बन के तैयार हो गया। अगर मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स। तो देख सकते हैं बहुत ही इजी है इडली और डोसा बनाना। देख सकते हैं फ्रेंड्स निकालना बहुत ही इजी है ना, मेरा चिपका बिल्कुल आसान तरीके से बन के तैयार हो गया। नेक्स्ट डोसा भी मैं इसी प्रोसेस में बना के रेडी कर रही हूँ। तो देखिए इसे निकालना है नहीं है हमें, चम चम्मच के सहायता से ये अपने आप निकलने लगता है। और इसे हम सिर्फ ध्यान रखना है कि लो फ्लेम पे इसे डोसा को पकाएंगे। हाई फ्लेम पे पकाने से चिपक भी जाता है और डोसा परफेक्ट नहीं निकलता है तवा से। अगर हम लो फ्लेम पे पकाएंगे तो ये परफेक्ट निकलता है और इसे हमें स्लो स्लो पकाना है। टाइम तो लगेगा फ्रेंड्स, लेकिन डोसा बिल्कुल मार्केट जैसा बन के तैयार हो जाएगा। masala dosa बन के तैयार हो गया है सर्व के लिए। आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। डोसा बना के सर्व के लिए तैयार है तो चलिए प्लेट लगा लेते हैं। तो प्लेट मैंने लिया है नारियल की चटनी और साथ में सांभर। मैंने जो इडली के साथ बनाया तो इडली डोसा दो तरह का मैंने South Indian breakfast बनाया है फ्रेंड्स। तो देख सकते हैं बहुत ही सरल है, बहुत ही इजी तरीके से बना सकते हैं। आप इसको सिर्फ चावल और दाल को भिगो के छः से सात घंटे के लिए रख दें और इसे पीस के भी तीन चार के घंटे के लिए वेट करें और बिल फटाफट डोसा और इडली बना के तैयार हो गया है। अगर आप मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए।